इंस्टाग्राम पे आप अपनी किसी भी रिल्स या पोस्ट को कैसे हाइड कर सकते हैं आज किस वीडियो में आपको बताऊंगा तो चलिए बिन टाइम वेस्ट किए इस कमाल की वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले आपको अपना इंस्टाग्राम ओपन करना है और नीचे परोफाइल पर क्लिक करना है प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद तो आपके सामने जो आपकी पोस्ट है सब यहाँ पर दिखाई दे जाएंगी ठीक है अब आप जिस पोस्ट या रिल को हाइड करना चाहते हैं उस पर सिंपले आपको क्लिक करना है तो मैं इसे यहाँ पे इस reel को हाइड करूंगा तो बिल्कुल ध्यान से समझेए इस reel के आगे 3Dotain पे क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कहीं पे भी आपको कोई private का option नहीं मिल रहा है लेकिन फिर भी हम इसे कैसे private कर सकते हैं जी हाँ दोस इसे आप जो आपकी रिल यह पोस्ट हाइड हो गई अगर आप उसे वापस में सो कराना चाहते हैं वापस लाना चाहते हैं तो कैसे वापस लाएंगे उसके लिए आपको Instagram की 3Line पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एक अर्चीव का option देख रहा है इस पे क्लिक कर दे क्लिक करने के बाद आपको देखना है यहाँ पे वो रिल्स दिखाई दे जाएगी ठीक है जो जो आपने हाइड की है ठीक है तो सिंप्ल अगर आपको नहीं दिखाई देती तो यहाँ पे आपको यह वाला option मिलेगा story अर्चीव का ठीक है ऐसे मिलेगा तो आप सोधे रहों है जो अगर आपको वापस लानी है फिर से three dot पे क्लिक करना है और so on profile इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस पर में क्लिक कर देता हूँ और so on profile फिर से ok करेंगे तो देख सकते है post restored हो चुकी है अब आपको करना कुछ भी नहीं है यहाँ से back करना है थोड़ा सा और back करना है और अपने Instagram को वापस में open करना है एक बार अपने page को refresh कर लेना है तो जो आपकी reals है वो वापस आ जाएगी देख सकते है reals वापस आ चुकी है I hope इस वीडियो में दी गई जानकरी आप अच्छे से समझ गई होंगे